पंजाब में आम आदमी पार्टी के भगव, भगवंत मान ने तो दिखा दिया कि किसे कहते हैं जीरो टॉलरेंस अगेंस्ट करप्शन, जिसके बाद सोशल मीडिया से लेकर हर जगह पर उन्हीं का नाम फिलहाल चर्चाओं में बना हुआ है। स्वास्थ्य मंत्री को बर्खास्त कर दिया गया जब करप्शन की बात आई, एक मिनट नहीं लगाया उनकी गिरफ्तारी तक हो चुकी है। उसी पर बातचीत करेंगे। आज आम आदमी पार्टी से ही हमारे साथ है Rajiv gonder जी, जिन्होंने कुछ ही समय पहले जो है आम आदमी पार्टी ज्वाइन की है। इनके बारे में पहले मैं बता दूं कि नीलोखेड़ी से पूर्व विधायक रह चुके इनके जो फादर थे स्वर्गीय मामूराम गोंदर जी, ये उनके बेटे हैं जो कि उनके बाद पॉलिटिक्स में आए और काफ़ी सालों से ये भी पॉलिटिक्स कर रहे हैं। एक बार इनसे बातचीत करते हैं कि इनका इस पर क्या कुछ कहना है, क्योंकि अगर हरियाणा की बात करें यहाँ तो अधिकारियों तक पर कार्रवाई नहीं होती और पंजाब में चौके छक्के छुड़ाए जा रहे हैं करप्टेड लोगों के। एक बार बातचीत कर लेते हैं। जी सर, क्या कुछ बताना चाहेंगे? सबसे पहले तो आम आदमी पार्टी कुछ ही समय पहले आपने ज्वाइन किया और आजकल आप ही की पार्टी की चर्चाएं सारी जगह पर सुनने को मिल रही है।
नीरज जी, सबसे पहले तो नमस्कार। ऐसे है जी, दिल्ली मॉडल जो है अब पंजाब में भी लागू होने जा रहा है। लोगों ने अरविंद केजरीवाल जी की नीतियों पे विश्वास किया, लोगों ने आम आदमी पार्टी की विचारधारा पे विश्वास किया। विश्वास करने के बाद पंजाब विधानसभा में लोगों ने दिखा दिया कि 117 सीटों में से बानवे सीटें जो हैं जीतकर आम आदमी पार्टी ने अपनी सरकार बनाई है। ये लोगों का विश्वास है और लोगों का विश्वास ऐसे ही कायम रहेगा, क्योंकि लोगों को केजरीवाल जी के ऊपर और आम आदमी पार्टी की जो नीतियां हैं उन पे उनको पूरा पूर्णतः विश्वास है। और आज हमारे माननीय पंजाब मुख्यमंत्री सरदार भगवंत सिंह मान जी ने जो कल एक बहुत बड़ा धमाका किया है, आप सभी ने सोशल मीडिया पर, न्यूज़ चैनल पर देखा कि खुद के कैबिनेट का एक मंत्री विजय सिंगला जी, जो स्वास्थ्य मंत्री थे, वो जो है अपने ही डिपार्टमेंट के जो उनके बड़े अधिकारी से उनसे एक परसेंट जो है वो कमीशन मांगते थे। ये सिर्फ जो है ये मुख्यमंत्री भगवंत मान जी को ही पता था। अगर वो चाहते तो वो इस केस को दबा सकते थे, मगर नहीं, अगर वो इस केस को दबाते तो वो जो है आम आदमी पार्टी की जो विचारधारा थी या आम आदमी पार्टी का जो एजेंडा है वो उसके खिलाफ होता।
जी बिल्कुल, भगवंत मान जो कि पंजाब से सीएम हैं, उन्होंने सफाया करना शुरू कर दिया है। कहीं ना कहीं पंजाब में आम आदमी पार्टी के आते ही अपने ही कैबिनेट के मंत्री को जो है निकाल कर अरेस्ट तक उनकी बताया जा रहा है कि होगी, क्योंकि एक परसेंट कमीशन जो है वो अपने ही डिपार्टमेंट के अधिकारियों से वो जो स्वास्थ्य मंत्री रह चुके विजय सिंगला जो है मांगा करते थे, जिसके बाद उन्हें ना केवल निकाला गया, साथ ही साथ उन, उनकी अरेस्ट भी हुई। और इसके बाद हरियाणा की अगर मैं बात करूं, दिल्ली के मॉडल पर जहां पंजाब में आम आदमी पार्टी जीती भी और अब अपना काम भी ग्राउंड लेवल पर शुरू कर चुकी है, इसका उदाहरण आप लोगों ने कल बहुत अच्छे से देख ही लिया होगा सोशल मीडिया पर। अगर अब बात करें हरियाणा की, हरियाणा में भी कहीं ना कहीं आजकल हर किसी की जुबान पर आम आदमी पार्टी का नाम सुनने को जरूर मिल रहा है और साथ ही साथ लोग काफी ज्यादा ज्वाइनिंग्स भी करते नजर आ रहे हैं। इस पर भी बातचीत करेंगे। और उनतीस तारीख को एक बहुत ही बड़ी रैली कुरुक्षेत्र में होने वाली है, जिसमें केजरीवाल जो है खुद आने वाले हैं। उस पर बातचीत कर लेते हैं कि उस रैली में क्या कुछ रहने वाला है, क्या कुछ रैली का मुख्य उद्देश्य रहने वाला है, क्या वो रैली हरियाणा की राजनीति में लाएगी कोई बदलाव। जी सर, क्या कुछ बताना चाहेंगे रैली के बारे में?
जैसे कि नीरज जी आपने बताया कि 29 मई को जो है धर्मनगरी कुरुक्षेत्र के ब्रह्म सरोवर के तट पर हमारे जो प्रदेश की कार्यकारिणी, आम आदमी पार्टी की जो प्रदेश कार्यकारिणी है, वो एक विशाल रैली का आयोजन करने जा रही है। उसमें माननीय दिल्ली प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री अरविंद केजरीवाल जी इस विशाल रैली को संबोधित करेंगे और जो है वहाँ से एक शंखनाद जो है का आगाज़ होगा और उसके बाद हरियाणा में राजनीति की जो एक दिशा और दशा है उनमें परिवर्तन होगा। इसी सिलसिले में जो है हम लोग भी हमारा विधानसभा नीलोखेड़ी में प्रत्येक गांव में जाना हो रहा है, हर आदमी की मिलना हो रहा है, हर आदमी के घर तक जाना हो रहा है। हम निमंत्रण दे रहे हैं उनको पर्सनली जा जा के, हम और हमारे साथी जितने भी हैं। तो विधानसभा नीलोखेड़ी से उनतीस मई के दिन जो है एक बहुत बड़ा दिन होगा, ऐतिहासिक दिन होगा। हजारों की तादाद में नीलोखेड़ी से जो हमारे साथ हमारे नीलोखेड़ी वासी हैं, हमारे जो कार्यकर्ता हैं, उनके साथ जो है एक भारी जत्थे के साथ जो है हम लोग धर्मनगरी कुरुक्षेत्र में कूच करेंगे।
जिस तरीके से पंजाब में राजनीति का बिल्कुल एक मुख बदल गया और आम आदमी पार्टी आ गई और अब धीरे धीरे सफाया भी शुरू हो गया है, चाहे वो आपके खुद की कैबिनेट मिनिस्टर थे उन्हें भी जो है इस तरीके से भगवंत मान ने जो हटा दिया। क्या लगता है कि हरियाणा में, अगर मैं स्पेसिफिकली karnal की ही बात करूं, आए दिन हम लोग देखते हैं कि जिला सचिवालय के सामने प्रदर्शन भी होते हैं। आज थोड़ी देर पहले भी हम कल्पना चावला, जो करोड़ों रुपए की लागत से खड़ी करी गई एक बिल्डिंग है, जिस जो सुविधाओं के नाम पर जीरो है, अगर इतने रुपए खर्च किए जाते तो इस तरीके के दस और हॉस्पिटल्स अच्छी फैसिलिटीज के साथ बनाए जा सकते थे। इस तरीके के काफ़ी सारे केसेस मिलते हैं जिस पे कभी कोई कार्रवाई होती ही नहीं है। बहुत सारे ऐसे करप्शन के मामले सामने आते हैं, डीटीपी वाला मामला हो, तहसीलदार वाला मामला हो, लेकिन आज तक जब भी मुख्यमंत्री से सवाल किए जाते हैं तो उनका एक ही कहना होता है, हमारे दर्शक भी जानते होंगे और अब तो एक डायलॉग ही बन चुका है कि मेरे संज्ञान में नहीं है।
में नहीं है।
तो क्या लगता है कि आने वाले टाइम में आम आदमी पार्टी किस तरीके से इन चीज़ों पर ध्यान देगी और इन मुद्दों पर काम करेगी?
देखिए नीरा जी, हमारे पार्टी के शीर्ष नेताओं ने हमेशा ही अपने संबोधन में एक बात कही है कि दिल्ली मॉडल को जो है अडॉप्ट किया जा रहा है, पंजाब में भी उसी तर्ज पर काम किया जाएगा और आने वाले जब समय में, जब हरियाणा में जब आम आदमी पार्टी की सरकार होगी, आम आदमी पार्टी का मुख्यमंत्री होगा, तो यहाँ भी दिल्ली मॉडल को ही जो है अडॉप्ट किया जाएगा। मैं आ, आ, जैसा कि आपने बताया, ये बिल्कुल सच्चाई है। एक सफ़ेद हाथी खड़ा कर दिया गया है Kalpana Chawla medical college. Medical college बहुत बड़ा नाम दे दिया गया है, मगर आप उसके अंदर अगर सुविधाएं की बात करें, फैसिलिटी की बात करें, है ही नहीं है, नाम मात्र भी नहीं है। अगर एक गर्भवती महिला, हमारी बहन, हमारी बेटी अगर वहाँ चली जाए अल्ट्रासाउंड के लिए, उसको महीने भर इंतज़ार करना पड़ता है, लाइनों में लगना पड़ता है। अगर उसके साथ साथ कोई गंभीर पेशेंट वहाँ चला जाए, चाहे आप किडनी का पेशेंट हो, चाहे लीवर का पेशेंट हो, या किसी का और भी ऑर्गन में कोई दिक्कत आ रही हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, वहाँ अगर चला जाए तो उसको तुरंत प्रभार से जो वहाँ ड्यूटी पे डॉक्टर होते हैं उनको वहाँ से रेफ़र कर दिया जाता है, अपनी जान छुड़ाई जाती है और कह, कह दिया जाता है उस पेशेंट के परिवार को, चाहे आप इसको चंडीगढ़ ले जाओ, चाहे आप दिल्ली ले जाओ।
इसके अलावा सर, कल सीएम साहब karnal पहुंचे थे, एक बड़ा जो है चीज़ उन्होंने आम आदमी पार्टी के लिए <laughs> कही कि आम आदमी पार्टी तो भगवान भरोसे है, ऐसा भी है?
आपको लगता है?
नहीं, अभी तो हरियाणा की बात कर रहे हैं, ठीक है, हमने दिल्ली में देखा, ठीक है, हम पंजाब में देख रहे हैं। क्या लगता है हरियाणा में, जैसा कि सीएम साहब ने कहा कि यहाँ पर इनका जो भविष्य है वो भगवान भरोसे है?
भगवान का आशीर्वाद है आम आदमी पार्टी पर, लोगों का विश्वास है आम आदमी पार्टी पर। आप एक बात देखिएगा नीरा जी, आप एक पत्रकार हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, मैं आपको बता दूं, आम आदमी पार्टी के साथ दिन प्रतिदिन आप देखिए हमारे जो यहाँ के प्रभारी हैं, हरियाणा प्रदेश के प्रभारी हैं, बहुत ही मेहनती जुझारू डॉक्टर सुशील गुप्ता जी जो हैं, वो प्रत्येक दिन बीसों कार्यक्रम अटेंड करते हैं। बीसों कार्यक्रम में हजारों की तादाद में लोग वहाँ जो हैं पार्टियों को पार्टी को शामिल कर रहे हैं। ये क्या है? ये लोगों का विश्वास है। तो मैं, हमारे बहुत ही बड़े बुजुर्ग हैं हमारे माननीय मुख्यमंत्री हरियाणा मनोहर लाल जी, तो ये लोगों का विश्वास है। मैं उनको बताना चाहूँगा, मनोहर लाल जी, लोगों का विश्वास जो है आप लोगों से उठ चुका है और वो विश्वास जो है अब आम आदमी पार्टी पर लोगों का बनता जा रहा है। और पूर्ण, मुझे पूर्णतः भरोसा है हमारे नेताओं पर और हमारे कार्यकर्ता साथियों पर और हरियाणा की समस्त जनता पर। आने वाले समय में विधानसभा, लोकसभा, चाहे आप पंच का चुनाव करवाएं, चाहे आप सरपंच का चुनाव कराएं, उसके साथ साथ ब्लॉक समिति का चुनाव कराएं या जिला परिषद का चुनाव कराएं। हाल ही में अभी चुनाव होने जा रहे हैं नगर पालिका के, नगर निगम के चुनाव होने जा रहे हैं, वहां देखना आम आदमी पार्टी अपना परचम लहराएगी और जो है आने वाले चुनावों में यहाँ से जो है आम आदमी पार्टी का मुख्यमंत्री बनेगा।
इसके बाद उनतीस तारीख को जो रैली होने जा रही है, एक बहुत बड़ी रैली है, केजरीवाल साहब खुद उसे संबोधित करने वाले हैं, उसके लिए क्या कुछ एक अपील लोगों के लिए, कोई एक मैसेज?
जी, मैं आपके चैनल के माध्यम से मैं लोगों से यही अपील करना चाहूँगा कि आने वाली उनतीस मई को जो धर्मनगरी कुरुक्षेत्र में एक विशाल रैली का आयोजन आम आदमी पार्टी हरियाणा प्रदेश करने जा रही है, मैं सभी से हाथ जोड़कर निवेदन करता हूँ, प्रार्थना करता हूँ, चरण वंदन करता हूँ कि आप अपने परिवार के साथ वहाँ पहुँचे और माननीय मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी के जो एक उनकी विचारधारा है उनको सुने और उस विचारधारा के साथ आप भी जुड़ने का काम करें, क्योंकि सिर्फ हमारे पास अब जो है एक इन लोगों से तो विश्वास उठ चुका है, अब सिर्फ एक हमारे पास अरविंद केजरीवाल जी हैं जो हमें इन चीज़ों से, भ्रष्टाचार है, बलात्कार है, बेरोजगारी है, पता नहीं क्या क्या है, मैं नाम लूँगा तो सारा दिन निकल जाएगा, इन सब से छुटकारा पाने के लिए जो है अब हमारे पास हमारा योद्धा हरियाणा में आ चुका है। अब बदलेगा हरियाणा, जो एक रैली का नाम रखा गया, ये बहुत समझ सोच समझ कर हमारे शीर्ष नेताओं ने रखा है। तो आप इन सब के लिए आप जो है कुरुक्षेत्र की धर्म धर्मनगरी कुरुक्षेत्र में आएँ और अरविंद केजरीवाल जी को सुने और उनको जो है अपना आशीर्वाद और अपना समर्थन दें।
जी बिल्कुल, दिए थे हमारे साथ Rajiv gonder, जिन्होंने अपील की सभी हमारे व्यूअर्स से भी कि उनतीस तारीख को जो एक बहुत ही बड़ी रैली कुरुक्षेत्र में होने जा रही है, जिसमें सीएम केजरीवाल जो है वो भी पहुंचेंगे, और आप सभी लोगों से भी यही अपील की कि उस रैली में जुड़कर समर्थन जरूर दे। लाइव तस्वीरें आप देख रहे थे Tip Top Haryana के माध्यम से, सहयोगी राहुल के साथ मैं नीरा माटा, Tip Top Haryana, karnal.